अब आप लोग यहाँ पर लॉजिक को देख सकते हो। लॉजिक क्या था आज के दिन बैंक निफ्टी के अंदर ट्रेड करने के लिए। देखिए यहाँ पर जो हमारा रजिस्टेंस था, देख सकते हैं यहाँ पर अड़तालीस हज़ार पाँच सौ का जो ये रजिस्टेंस था, ये एक हर्डल रजिस्टेंस था, जो कि मैंने कल के एनालिसिस वीडियो के अंदर भी आप लोगों को यहाँ पर कहा था, जो यहाँ पर किस तरीके से हमें कॉल की एंट्री बनाना है। यहाँ पर देख सकते हो इस रजिस्टेंस को यहाँ पर ब्रेकआउट किया, अगेन यहाँ से रिट्रेसमेंट लिया और इतना बड़ा अपसाइड का रैली देखने को मिला। आज से 10 दिन पहले मैं आप लोगों को कहा भी था एनालिसिस वीडियो के अंदर, जो आप लोगों को बैंक निफ्टी पचास हज़ार के लेवल तक जाता हुआ दिख सकता है। वैसे ही आप लोग देख सकते हो अभी जो बैंक निफ्टी ट्रेड कर रही है वो कर रही है उनचास हज़ार तीन सौ के आसपास ट्रेड कर रही है। लाइव प्रूफ आप लोगों के सामने है। देखिए यहाँ पर कोई भी हवा हवाई में बात नहीं होता है बिना लॉजिक का। लॉजिक आप लोगों के सामने है। अगर आप लोगों को इससे भी ज़्यादा लाइव प्रूफ चाहिए तो आप लोग पिछले एक हफ्ते का एनालिसिस वाला वीडियो जा कर के देख लेना। जो मैंने कहा वैसे मार्केट के अंदर कामकाज हुआ है या तो फिर नहीं हुआ है, आप लोगों के सामने है चार्ट। देखिए अब कल के दिन बैंक निफ्टी का एक्सपायरी है। कल के दिन बैंक निफ्टी का एक्सपायरी क्यों है? क्योंकि वेडनेसडे के दिन मार्केट का छुट्टी है, क्योंकि उस दिन क्या है, लेबर डे है। तो अपना जो एक्सपायरी होगा बैंक निफ्टी का वो होगा कल के दिन। तो जीरो टू हीरो का सेटअप कौन सा लेवल से बनेगा, गैप अप पर एंट्री कैसे लेना है, गैप डाउन पर एंट्री कैसे लेना है और फ्लैट ओपनिंग पर एंट्री कैसे लेना है, कहाँ पर कॉल बाय करना है और कहाँ पर पुट बाय करना है और कहाँ पर ट्रेड को अवॉइड करना है, सभी चीज़ों को जानने के लिए आप लोग वीडियो में एंड तक बने रहें। अगर आप लोगों को वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लेना और साथ ही साथ दोस्तों में वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। अब चलिए अब हम बिना देरी करते हुए कल का ट्रेड प्लान कर लेते हैं। अब आप लोग लेवल को बिल्कुल ध्यान से देख लेना। मान लीजिए अगर कल के दिन बैंक निफ्टी यहाँ पर खुल जाती है तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर क्या करना होगा। अगर यहाँ पर फ्लैट खुल जाती है तो कंडीशन को ज़रा ध्यान से समझना, लॉजिक के साथ बताऊंगा। अगर यहाँ पर फ्लैट खुलती है और उसके बाद यहाँ पर अप्रोक्सीमेट एक से लेकर के तीन घंटा तक, ध्यान में रखना, एक से लेकर के तीन घंटा तक, यानी कि ये समझ लीजिए आप लोग फर्स्ट आवर के टाइम तक, यानी कि सवा बारह बजे तक यहाँ पर इस तरीके का कंसोलिडेट करती है और उसके बाद जब यहाँ पर ब्रेकडाउन कर देती है तब तो आप लोग यहाँ पर पुट का पोजीशन बाई कर सकते हैं। और टारगेट यहाँ पर जो रहने वाला है आप लोगों का अप्रोक्सीमेट 200 से लेकर के 400 पॉइंट तक का टारगेट रह सकता है। मान लीजिए यहाँ पर एक से लेकर के तीन घंटा तक कंसोलिडेट करने के बाद अगर यहाँ पर ब्रेकआउट कर देती है तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर बिल्कुल भी कम क्वांटिटी के साथ कॉल की एंट्री बनाना है और टारगेट यहाँ पर ज़्यादा लंबा नहीं रखना है, सिर्फ रखना है 100 से लेकर के 150 तक का, ठीक है। अब मान लीजिए अगर कल के दिन बैंक निफ्टी यहाँ पर गैप अप ओपनिंग ले लेती है तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर क्या करना होगा। अगर यहाँ पर गैप अप ओपनिंग ले लेती है तो यहाँ पर एंट्री कैसे बनेगा, ध्यान से ज़रा सुनना। गैप अप ओपनिंग लेने के बाद जब इस लेवल पर दोबारा रिटेस्ट करने आती है, इसका मतलब ये नहीं आप लोग जो यहाँ पर समझ जाते हो, देखिए मान लीजिए गैप अप ओपनिंग लेने के बाद रिट्रेसमेंट करने आती है तो यहाँ से 10-20 पॉइंट मान लीजिए यहाँ से बफर लगा करके आप लोगों को रखना है। 10-20 पॉइंट या तो ऊपर बैंक निफ्टी के अंदर अप्रॉक्सीमेट 40 से 50 पॉइंट का हो जाता है, ज़्यादातर 100 पॉइंट का जो है यहाँ पर हो जाता है। जब रिट्रेसमेंट लेने आती है तो वहाँ से थोड़ा बफर लगा करके चलना है। ऐसा क्यों होता है, अगर आप लोगों ने मेरे चैनल पर स्टॉप लॉस हंटिंग वाला वीडियो नहीं देखा है तो जा कर के देख लेना। मान लीजिए यहाँ पर अगर आप लोगों ने बाई किया है तो आप लोगों का एसएल यहाँ पर लगा होगा, तो मार्केट के अंदर क्या होता है, कभी भी आप लोगों का 100% जो है प्रॉफिट नहीं होता है। वहाँ पर 50 टू 60% प्रॉफिट कम करने के लिए मार्केट ज़रूर एक बार रिट्रेसमेंट लेती है, समझ गए आप लोग। तो जब यहाँ पर रिट्रेसमेंट करने आती है और जो पहले का यहाँ पर हाई बना, मान लीजिए इस लेवल को यहाँ पर ब्रेकआउट कर लिया, एग्जाम्पल से समझा रहा हूँ, और उसके बाद यहाँ तक हाई लगाया और उसके बाद यहाँ से रिट्रेसमेंट लेने आई और उसके बाद जब इसके हाई को यहाँ पर ब्रेकआउट कर देती है तब आप लोग यहाँ पर सेफ कॉल बाय कर सकते हैं। और टारगेट ऐसे कंडीशन में आप लोगों का 100 से लेकर के 300 पॉइंट तक का रह सकता है। दूसरा कंडीशन यहाँ पर क्या होगी, गैप अप ओपनिंग लेने के बाद जो पहला 15 मिनट का कैंडल होगा यानी कि बुलिश कैंडल होगा, जब नेक्स्ट कैंडल इसके हाई को यहाँ पर ब्रेकआउट कर देती है और इसके हाई के ऊपर क्लोजिंग दे देती है तब आप लोग यहाँ पर सेफ कॉल बाय कर सकते हैं और टारगेट आप लोगों का यहाँ पर 200 पॉइंट तक का रह सकता है। तीसरा कंडीशन यहाँ पर क्या होगी, गैप अप ओपनिंग लेने के बाद जब फर्स्ट आवर के टाइम पर यहाँ पर इस तरीके का कंसोलिडेट करती है और उसके बाद ध्यान में रखना 1 बजे से लेकर के 2:30 बजे के बीच में जिस साइड भी ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन कर देती है और जो प्रीमियम आप लोगों को यहाँ पर 26 से लेकर के 46 रुपये तक की दिखाई दे देती है उसे आप लोग जीरो टू हीरो कॉल के लिए प्लान कर सकते हैं और टारगेट आप लोगों का यहाँ पर डबल ट्रिपल रह सकता है। अब मान लीजिए अगर कल के दिन बैंक निफ्टी इस लेवल के नीचे गैप डाउन खुल जाती है, जो कि लेवल है 49,048 का, जो कि एक साइकोलॉजी का भी लेवल है जहां से हमें बाउंस बैक देखने को मिल सकता है, तो यहां पर पुट की एंट्री कैसे बनेगा। गैप डाउन खुलने के बाद जो पहला 30 मिनट का कैंडल होगा यानी कि बियरिश कैंडल होगा, जब नेक्स्ट कैंडल इसके लो को यहाँ पर ब्रेकडाउन कर देती है और इसके लो के नीचे क्लोजिंग दे देती है, तब आप लोग यहाँ पर सेफ पुट बाय कर सकते हैं और टारगेट आप लोगों का यहाँ पर 100 से लेकर के 200 पॉइंट तक का रह सकता है। दूसरा कंडीशन यहाँ पर क्या होगी, गैप डाउन खुलने के बाद जब इस लेवल के नीचे फर्स्ट आवर के टाइम पर यहाँ पर इस तरीके का कंसोलिडेट करती है और नेक्स्ट आवर के टाइम पर यानी कि एक बजे से लेकर के ढाई बजे के बीच में जिस साइड भी ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन कर देती है और जो प्रीमियम आप लोगों को यहाँ पर 26 से लेकर के छियालीस रुपये तक की दिखाई दे, उसे आप लोग जीरो टू हीरो कॉल के लिए प्लान कर सकते हैं और टारगेट आप लोगों का यहाँ पर डबल ट्रिपल रह सकता है। अब आप लोगों के सामने निफ्टी फिफ्टी का चार्ट है, लेवल को बिल्कुल ध्यान से देख लेना। अगर आप लोगों ने कल वाला एनालिसिस का वीडियो नहीं देखा है तो जा कर के देख लेना मैंने निफ्टी फिफ्टी के अंदर कौन कौन सा लेवल दिया था। अब हमें कल का ट्रेड कैसे प्लान करना है बिल्कुल ध्यान से सुन लेना। मान लीजिए अगर कल के दिन निफ्टी फिफ्टी इस लेवल के ऊपर गैप अप ओपनिंग ले लेती है, जो कि लेवल है बाईस हज़ार सात सौ पचास का, अगर इसके ऊपर गैप अप ओपनिंग ले लेती है तो यहाँ पर कॉल की एंट्री कैसे बनेगा, ज़रा ध्यान से सुनना। गैप अप ओपनिंग लेने के बाद जो पहला एक घंटा का कैंडल होगा यानी कि बुलिश कैंडल होगा, जब नेक्स्ट कैंडल इसके हाई को यहाँ पर ब्रेकआउट कर देती है और इसके हाई के ऊपर क्लोजिंग दे देती है, तब आप लोग यहाँ पर सेफ कॉल बाई कर सकते हैं और टारगेट आप लोगों का यहाँ पर 50 से लेकर के 80 पॉइंट तक का रह सकता है। दूसरा कंडीशन यहाँ पर क्या होगी, गैप अप ओपनिंग लेने के बाद फर्स्ट आवर के टाइम पर यहाँ पर इस तरीके का कंसोलिडेट करती है और नेक्स्ट आवर के टाइम पर जिस साइड भी ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन कर देती है, आप लोग यहाँ पर अपना ट्रेड को प्लान कर सकते हैं। तीसरा कंडीशन यहाँ पर क्या होगी, गैप अप ओपनिंग लेने के बाद जब इस लेवल पर दोबारा रिटेस्ट करने आती है और इस तरीके का पैटर्न को फुलफिल करती है, तब आप लोग यहाँ पर सेफ कॉल बाई कर सकते हैं और टारगेट यहाँ पर 50 से लेकर के 100 पॉइंट तक का रह सकता है। अब मान लीजिए अगर कल के दिन निफ्टी फिफ्टी यहाँ पर फ्लैट खुल जाती है तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर क्या करना होगा, अगर यहाँ पर फ्लैट खुल जाती है और उसके बाद एक से लेकर के दो घंटा तक यहाँ पर इस तरीके का कंसोलिडेट करती है और उसके बाद जिस साइड भी ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन कर देती है, आप लोग यहाँ पर अपना ट्रेड को प्लान कर सकते हैं। अब मान लीजिए अगर कल के दिन निफ्टी फिफ्टी इस लेवल के नीचे गैप डाउन खुल जाती है, जो कि लेवल है बाईस हज़ार पाँच सौ अट्ठारह का, जो कि एक साइकोलॉजी का लेवल है, जहां से हमें बाउंस बैक देखने को मिल सकता है। अगर इस लेवल के नीचे गैप डाउन खुलती है तो यहाँ पर सिर्फ एक कंडीशन होगा, गैप डाउन खुलने के बाद जब इस लेवल पर दोबारा रिटेस्ट करने आती है और इस तरीके का पैटर्न को फुलफिल करती है, तब आप लोग यहाँ पर सेफ पुट बाय कर सकते हैं और टारगेट आप लोगों का यहाँ पर 50 से लेकर के 70 पॉइंट तक का रह सकता है। तो आशा करता हूँ सारे लेवल आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गई होगी। अगर आप लोगों को वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लेना। तो फिर मिलते हैं किसी नई वीडियो के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।